ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है healthcare. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारा नया chapter health care of the community का पहला topic, that is health care. ठीक, तो भाई सबसे पहली चीज़ कि भाई healthcare का मतलब क्या होता है। healthcare का मतलब होता है वो सारी की सारी सर्विसेज जो एजेंट्स ऑफ हेल्थ सर्विसेज हमको देते हैं for promoting, maintaining, monitoring and restoring of health. मतलब क्या होता है, सारे के सारे एजेंट्स ऑफ हेल्थ सर्विसेज जो हैं, याद रखना, एजेंट्स ऑफ हेल्थ सर्विसेज जो हैं वो सिर्फ डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर के साथ साथ स्टाफ नर्स भी होगी और ओटी अटेंडेंट भी होंगी और जो फिजियोथेरेपिस्ट हैं वो भी होंगे, सब लोग होंगे, सर्जन्स होंगे, फिजिशियन, सारे हैं, सिर्फ डॉक्टर्स नहीं हैं। तो सारे एजेंट्स ऑफ हेल्थ सर्विसेज मिलके हमारी हेल्थ को बढ़ावा देते हैं, अच्छी हेल्थ को, अच्छी हेल्थ को मेंटेन करके रखते हैं, समय समय पे उसकी जांच करते हैं और अगर हमारी हेल्थ खराब है तो उसको वापस रिस्टोर करने में मदद करते हैं। तो ये सारी सर्विसेज जो दी जाती हैं एजेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज के द्वारा, उसको कहते हैं healthcare. ठीक है, अब पंगा क्या है? पंगा ये है कि हम ना मेडिकल केयर, कोई पूछता है मेडिकल केयर क्या है, तो, तो भी हम क्या बोल देते हैं कि भाई healthcare ही मेडिकल केयर है। नहीं भाई साहब, medical care is not synonymous, यानी कि मेडिकल और healthcare एक ही चीज़ें नहीं होती हैं। मेडिकल केयर healthcare का एक हिस्सा है। तो अगर आपको मेडिकल केयर डिफाइन करने को कोई बोले तो कैसे करोगे? वो सारी सर्विसेज जो फिजिशियन डायरेक्टली प्रोवाइड करता है। अब एक फिजिशियन डायरेक्टली कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे? ये सारे फिजिशियंस हैं, ये क्या क्या करेंगे भाई? देखो, पेशेंट का एग्जामिनेशन करेंगे फिजिशियन, पेशेंट को ड्रग्स लिखेंगे फिजिशियन, पेशेंट को डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स लिखेंगे फिजिशियन। तो ये सारी चीज़ें फिजिशियन डायरेक्टली पेशेंट के साथ कर रहा है, तो these are actually medical care. उसके अलावा फॉर एग्जांपल ये जो नर्स है, नर्स जो है वो पेशेंट को क्या करेगी? नर्स पेशेंट को इंजेक्शन लगाएगी, नर्स पेशेंट के वाइटल्स चेक करेगी, नर्स जो है पेशेंट को समय समय पे दवाई देगी जाके। ये सारी चीज़ें कौन कर रही है? नर्स, जो कि क्या है, एक एजेंट है हेल्थ सर्विस की। तो this will be included in health care. तो मेडिकल केयर जो है ना, एक तरह से हिस्सा होता है healthcare का, ना कि सब कुछ सेम है मेडिकल केयर और healthcare में। याद करने के लिए physician, physician directly medical care देता है और healthcare एजेंट्स जो होते हैं वो healthcare देते हैं। याद कैसे करोगे भाई? मेडिकल की पढ़ाई कौन करके आता है? फिजिशियन ही करके आता है मेडिकल कॉलेज में, ठीक है। नर्सिंग तो नर्सिंग कॉलेज में पढ़ेगी। ऐसे आप याद कर सकते हो। अब आता है कि भाई लेवल्स ऑफ healthcare कितने होते हैं, ये वाइवा में पूछा जाता है, याद रखना। लेवल्स ऑफ healthcare कितने होते हैं, तो ना तीन लेवल हैं। या फिर बात करें इंडिया की, तो इंडिया के हेल्थ सिस्टम की बात करें तो वो थ्री टायर सिस्टम होता है, यानी कि तीन लेवल हैं इंडिया में healthcare के। कौन कौन से? प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल और टर्शरी लेवल। क्या होते हैं ये, ठीक, तो समझ गए। अगर ये भी आपसे वाइवा में पूछा जाता है कि भाई थ्री टायर सिस्टम बताओ, तो primary level, secondary level, tertiary level. हम बात करते हैं प्राइमरी लेवल की पहले। प्राइमरी लेवल जो होता है वो फर्स्ट लेवल ऑफ कॉन्टैक्ट होता है एक इंडिविजुअल का या एक परिवार का या पूरी की पूरी कम्युनिटी का हमारे हेल्थ सिस्टम से। पहली बार लोग हेल्थ सिस्टम से रूबरू होते हैं प्राइमरी लेवल पे। तो प्राइमरी लेवल पे हम प्राइमरी healthcare देते हैं। प्राइमरी healthcare यानी सिंपल सिंपल जितनी भी आप मेडिकल केयर दे सकते हो, healthcare दे सकते हो, वो सब प्राइमरी लेवल पे देते हैं। कहाँ पे दी जाती हैं ये प्राइमरी healthcare या एसेंशियल healthcare जो होती हैं, ये पीएचसी यानी कि प्राइमरी हेल्थ सेंटर यानी कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पे, सब सेंटर या जिसको कि हम आजकल सब हेल्थ सेंटर भी कहते हैं, या फिर उप स्वास्थ्य केंद्र। तो याद रखना ये वाइवा में पूछ लिया जाता है। प्राइमरी का मतलब होता है प्राथमिक, हेल्थ का मतलब होता है स्वास्थ्य और सेंटर का मतलब होता है केंद्र। वही तो ये लिखा है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। और सब का मतलब होता है उप, हेल्थ का मतलब होता है स्वास्थ्य, सेंटर का मतलब होता है केंद्र, तो उप स्वास्थ्य केंद्र। समझ गए? तो प्राइमरी हेल्थ सेंटर और सब सेंटर पे प्राइमरी लेवल की सर्विसेज दी जाती हैं या कि प्राइमरी healthcare प्रोवाइड की जाती है। उसके अलावा कौन देता है ये? तो ये जो ग्रास रूट लेवल वर्कर्स या सब सेंटर या प्राइमरी हेल्थ सेंटर में कर, काम करने वाले लोग होते हैं ना, वही देते हैं। जैसे कि एम पी डब्ल्यूज यानी कि multipurpose worker, A N M यानी कि auxiliary nurse midwife, anganwadi worker, ये आपको आंगनवाड़ी सेंटर पे मिल जाएगी। उसके अलावा विलेज हेल्थ गाइड, ट्रेन दाइज, ये सब आपको गांव में घूमते हुए मिल जाएंगे। ये ग्रास रूट लेवल वर्कर्स होते हैं, ठीक है। <clears throat> तो प्राइमरी लेवल हो गया। प्राइमरी लेवल में आपने बता दिया कि भाई प्राइमरी लेवल ऑफ कॉन्टैक्ट होता है, प्राइमरी healthcare दी जाती है, primary health centre sub centre पे दी जाती है, मल्टीपर्पस वर्कर और auxiliary nurse midwife, anganwadi, village health guide, train दाई। अब आता है ना सेकेंडरी केयर। सेकेंडरी लेवल पे कौन आता है? अब याद रखना इसमें ना वो जो प्राइमरी केयर दी थी उससे थोड़ा सा ऊपर, लेकिन सारी स्पेशलाइजेशन वाली सर्विसेज या स्पेशलाइज सर्विसेज हम नहीं दे रहे हैं, यानी बीच का काम कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे ना इंटरमीडिएट healthcare हम प्रोवाइड करते हैं थोड़ी सी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स के लिए। वहाँ पे जो सामान्य बीमारियाँ हैं सिंपल जिनको आप दे सकते हैं वो सब प्राइमरी लेवल पे आप दे सक दे दोगे। थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स हैं तो उनके लिए आप सेकेंडरी लेवल पे उसको भेजोगे। अब सेकेंडरी लेवल का healthcare डिलीवरी सिस्टम जो कि हम अगले टॉपिक्स में पढ़ेंगे, उनमें कौन सा आता है भाई? प्राइमरी हेल्थ सेंटर के ऊपर आता है कम्युनिटी हेल्थ सेंटर। तो सेकेंडरी लेवल पे आपको सीएचसी या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर मिलेगा।
कम्युनिटी का मतलब क्या होता है? समुदाय, यानी कि सामुदायिक। हेल्थ का मतलब क्या होता है? स्वास्थ्य। सेंटर का मतलब क्या होता है? केंद्र। तो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। तो सीएचसी को हिंदी में या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर को हिंदी में क्या बोलते हैं? सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। तो सेकेंडरी लेवल पे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हमको मिलता है। अब ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर होता है ना, ये एफआरयू होता है या फर्स्ट रेफरल यूनिट होता है। भाई साहब इसका मतलब क्या है? अब ना फॉर एग्जांपल कोई गांव है, वहाँ पे एक भाई साहब जो हैं वो बीमार पड़ गए। अब आप इनको ना या तो आप आपके यहाँ पे आंगनवाड़ी सेंटर है वहाँ ले गए, या पे आपके पास सब सेंटर है वहाँ ले गए, या आपके पास प्राइमरी हेल्थ सेंटर है वहाँ ले गए। तो इन पे बोला गया कि भाई साहब यहाँ हम ठीक नहीं कर सकते, इनको ना हमको रेफ़र करना है। तो आपने गाड़ी में बिठाया और गाड़ी में बिठा के आप उनको रेफ़र कर दिए। अब ये रेफ़र करके ले कहाँ जाएंगे? सबसे पहले इनको रेफ़र किया जाता है that is first referral unit पे, और फर्स्ट रेफरल यूनिट ज़्यादातर होती है कम्युनिटी हेल्थ सेंटर। समझ गए? तो आपको थोड़ा सा भी क्रिटिकल केस अगर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र या उप स्वास्थ्य केंद्र या गांव में मिलता है तो आप सबसे पहले उसको रेफर करते हो सीएचसी पे या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पे। अब ना ये एक अलग क्वेश्चन आता है आपको थ्योरी में, या इनफैक्ट आपको ये ना क्वेश्चन आपको ये वाइवा में भी पूछा जाता है कि भाई साहब बताओ फर्स्ट रेफरल यूनिट अगर कोई है तो वो उसकी क्या-क्या खूबियां या उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। याद रखना मैंने बोला था कि सीएचसी ज़्यादातर फर्स्ट रेफरल यूनिट होता है, कई पीएचसी भी होंगी जिनमें ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी तो वो फर्स्ट रेफरल यूनिट हो सकती हैं, मगर ज़्यादातर सीएचसी फर्स्ट रेफरल यूनिट होता है। अगर आपसे कोई पूछे तो सीधा बोल देना बिंदास सीएचसी। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक एमसीक्यू भी आया हुआ है। तो अब फर्स्ट रेफरल यूनिट जो है उसमें क्या-क्या क्राइटेरियाज हैं जो फुलफिल करना चाहिए। पहले तो वो जो अस्पताल है वो एटलीस्ट एक लाख की जनसंख्या में होना चाहिए। उस अस्पताल में एटलीस्ट तीस बिस्तर तो होने चाहिए। वहाँ पे एटलीस्ट सेकेंडरी लेवल की तो healthcare प्रोवाइड करनी चाहिए, यानी कि भाई कॉम्प्लेक्स हेल्थ प्रॉब्लम्स वगैरह वो ठीक कर सके। उसके अलावा अब ये सेकेंडरी केयर की बात की तो क्या-क्या आ जाएगा इसमें ना, सिंपल सर्विसेज तो आपकी आ जाएंगी। पांच सर्विसेज के नाम याद कर लो भाई। लैब सर्विसेज देना है, अब लैब लैब है तो ब्लड स्टोरेज सर्विसेज भी होनी चाहिए, यानी कि ब्लड स्टोर या ब्लड बैंक टाइप का कुछ तो होना चाहिए थोड़ा सा। उसके अलावा यहाँ पे आपके पास एम्बुलेंस होनी चाहिए, यानी कि रेफरल सर्विसेज भी आपके पास होनी चाहिए। इनके अलावा फैमिली प्लानिंग सर्विसेज होनी चाहिए। उसके अलावा अगर फैमिली प्लानिंग फेल हो जाए तो चौबीस घंटे डिलीवरी सर्विसेज भी होनी चाहिए। तो ये तो हो गई आपकी पांच सर्विसेज। पांच सर्विसेज कौन सी हो गई? Lab service, blood blood storage service, referral services, family planning और twenty four hour delivery services.
अब डिलीवरी हो गई है तो भाई आपको क्या कराना है, उसके बाद आपको केयर करनी है तो इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर करनी है। आपने माँ की केयर कर ली तो फिर न्यूबॉर्न की केयर कर दो तो न्यूबॉर्न केयर करनी है। अब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाए तो सिक चाइल्ड की आपको इमरजेंसी केयर करनी है, और फिर और बड़ा हो जाए तो S T D R T I हो सकता है तो उसका ट्रीटमेंट आपको देना है। तो एफ आर यू में ये पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए। कैसे याद करोगे तो I will say कि पहले तो ये दो पॉइंट याद कर लो जो कि सी एच सी में होती है कि एटलीस्ट एक लाख की पॉपुलेशन और तीस बेड तो होने चाहिए। ये हम actually health care delivery system में पढ़ेंगे। उसके बाद आपको भाई सेकेंडरी लेवल का है तो सेकेंडरी केयर तो देनी है। सेकेंडरी केयर में आपको ना सर्विसेज याद करनी है। सर्विसेज कितनी है? S for services, S for पाँच। कौन कौन सी? लैब खोल दो, अब लैब है तो वहाँ पे ब्लड भी रख दो, ब्लड रख दिया तो रिफ़र कर दो, रिफ़र कर रहे हो तो उसके बाद फैमिली प्लानिंग भी बोल दो, फैमिली प्लानिंग फेल हो जाए तो 24 घंटे डिलीवरी करा दो, ठीक है। उसके बाद आप बोल दो कि भैया केयर आपको प्रोवाइड करनी है तो केयर के नाम पे आप क्या करोगे, 24 घंटे डिलीवरी करानी है तो ऑब्स्टेट्रिक केयर दे दो आप, न्यूबॉर्न केयर दे दो आप, उसके अलावा care for the sick child दे दो, और फिर एक और चीज़ दैट इज़ ट्रीटमेंट. समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो फर्स्ट रेफरल यूनिट्स के सारे के सारे पॉइंट्स। कैसे याद किए हमने? ये दो साथ में कर लिए, उसके बाद कैसे याद किए हमने, ये छः साथ में कर लिए, उसके बाद ये तीन साथ में कर लिए और ये एक। टोटल कितने हो गए? बारह। बारह पॉइंट आपको याद होने चाहिए एफ आर यूज के। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता है टर्शरी लेवल। अब अब ना टर्शरी लेवल पे क्या होगा, हमको सेकेंडरी लेवल से भी थोड़ी सी ऊपर की सर्विसेज देनी होगी। तो सेकेंड टर्शरी लेवल पे ना हम स्पेशलिस्ट जो होते हैं ना उनकी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो इसीलिए लिखा है स्पेशल healthcare प्रोवाइड की जाती है स्पेशलाइज्ड हेल्थ वर्कर से, यानी कि ये कौन होते हैं, ये आपके स्पेशलिस्ट होते हैं, यानी कि D M, M C H, ये सारे बंदे यहाँ पे बैठे हैं। तो ये सारे बंदे कहाँ मिलेंगे? ये आपको C H C P H C पे नहीं मिलेंगे भाई साहब, ये आपको मिलेंगे मेडिकल कॉलेजेस में, ये आपको मिलेंगे एम्स में, स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल्स होते हैं जैसे कि निनहैम्स वगैरह, वहाँ मिलेंगे। तो यहाँ पे जहाँ पे आपको स्पेशलिस्ट मिले ना, वहाँ पे आप रख दो कि भैया यहाँ टर्शरी लेवल की सुविधाएं दी जाती हैं। और ये जो होती है टर्शरी लेवल, ये सेकेंड रेफरल लेवल होता है। फर्स्ट रेफरल यूनिट कौन सी थी? मुख्यतः वो सी एच सी थी। अब वहाँ पे आया और वहाँ भी अगर वो नहीं हो पा रहा है कंट्रोल वो केस, तो हम भेजते हैं उसको सेकंड रेफरल यूनिट में, यानी कि या तो मेडिकल कॉलेज भेज दो या तो एम्स या स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल भेज दो। समझ गए? तो हमारे तीन लेवल ऑफ healthcare हमने समझ लिए, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। ये हो गया आपका इंडिया का थ्री टायर सिस्टम। ठीक, तो प्राइमरी में हमने क्या याद किया था? प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। सेकेंडरी में क्या याद किया था?
सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, और ये हमारा प्यारा मेडिकल कॉलेज टर्शरी लेवल पे। अब आता है आपका एक पॉइंट आपको याद रखना है कि भाई मोबाइल मेडिकल केयर में क्या-क्या चीज़ें दी जाती हैं। ये आपकी हो गई मोबाइल मेडिकल केयर, एक वैन होती है या एंबुलेंस होती है, उसके अंदर आपको सुविधाएँ दी जाती हैं, healthcare सर्विसेज दी जाती हैं। तो होम बेस्ड केयर उसमें दी जाती है कि भाई ऐसी चीज़ें जो आप जानकारी दे दो कि भाई घर में ही वो सारी चीज़ें करके आप ठीक हो सकते हो। उसके अलावा प्राइमरी लेवल पे जो हमने देखा था वो प्राइमरी healthcare भी आप इसमें दे सकते हो। सेकेंडरी भी कई बार प्रोवाइड की जाती हैं कि भाई बिठा दिए जाते हैं वहाँ पे, तो उनके सब द्वारा सर्विसेज आपको प्रोवाइड की जाती हैं। मगर जो याद रखने वाली चीज़ है ना कि टर्शरी healthcare आपको मोबाइल मेडिकल केयर में नहीं दी जाती। आपने कोई देखा है क्या कि भाई एंबुलेंस चल रही है उसमें डीएम बैठा हुआ है या एमसीएच किया हुआ बंदा बैठा हुआ है, न्यूरो फिजिशियन, न्यूरो सर्जन, ये लोग नहीं बैठते मोबाइल में, है ना। तो ये आपको याद रखना है, ये आपको आया हुआ क्वेश्चन है पीजी एंट्रेंस एग्जाम में, ठीक। तो अगर मैं बात करूं सवाल की, तो healthcare पे आपको क्या-क्या सवाल पूछे जाते हैं, तो भाई साहब ये आपको क्वेश्चन थ्योरी में तो आता ही आता है कि आप healthcare को डिफाइन करो और लेवल्स ऑफ healthcare बताओ। आ, याद रखना लेवल्स ऑफ प्रिवेंशन से कंफ्यूज नहीं होना, वो concept of health and disease में हम पढ़ते हैं। Levels of prevention, primordial, primary, secondary, tertiary. यहाँ नहीं, यहाँ पे healthcare है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ठीक है। बहुत कंफ्यूजन होता है, इसलिए याद रखना कि लेवल्स ऑफ healthcare अलग है और levels of prevention, levels of prevention अलग है, क्योंकि यहाँ भी आपको ना, यहाँ पे एक आता है प्राइमोर्डियल, प्राइमोर्डियल के बाद ना यहाँ पे आता है आपका प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, और वो आप इससे कंफ्यूज हो जाते हो, तो वो नहीं होना है। Levels of health care, three tier system, primary level, secondary level, tertiary level, और लेवल्स ऑफ प्रिवेंशन चार होते हैं, प्राइमोर्डियल, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ठीक ठीक है। तो ये तो हो गया थ्योरी जो कि आपको एक शॉर्ट नोट टाइप का आ जाता है कई बार। उसके बाद आता है आपका वाइवा का क्वेश्चन। तो वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करो, healthcare और मेडिकल। ऐसे नहीं बोलते, आपको बोलते हैं हाँ भाई healthcare और मेडिकल केयर तो सेम होती है ना, तो आप बोलते हो हाँ सर, तो आपकी लग जाती है, तो आपको अपनी नहीं लगवानी है, आपको बोलना है नहीं sir, medical care health care एक नहीं होती है, healthcare ये है, मेडिकल केयर ये है, medical care physician, health care agents of health services, ठीक। अगला वाइवा का क्वेश्चन, इंडिया के लेवल ऑफ healthcare बताओ, तो ये थ्री टायर सिस्टम आपको थोड़ा सा बढ़िया फ्रॉन्ट करना है कि सर देखो मुझे पता है ये शब्द थ्री टायर सिस्टम, फिर बोलना primary level, secondary level, tertiary level, फिर अपनी आ, कथा सुनाने लगना उनको।
फिर आता है, अगर आपसे प्राइमरी लेवल की बात करें तो वाइवा में क्या पूछा जाता है, कहाँ प्राइमरी लेवल में कौन-कौन से सेंटर्स आते हैं, तो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और उप स्वास्थ्य केंद्र यानी कि प्राइमरी हेल्थ सेंटर और सब सेंटर प्राइमरी लेवल पे आते हैं। ठीक है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। सेकेंडरी लेवल में तो आपको फर्स्ट रेफरल यूनिट भी पूछा जाता है, तो वाइवा में इसमें पूछा जाता है एक तो सेकेंडरी लेवल पे कौन सा आता है, तो सीएचसी ज़्यादातर होता है, ज़्यादातर शब्द लगा देना। क्यों? क्योंकि तुम बोलोगे ये फर्स्ट रेफरल यूनिट क्या होती है पूछेंगे तो बोलना कि भाई आ, फर्स्ट रेफरल यूनिट ज़्यादातर जो होता है वो सीएचसी होता है। क्यों? क्योंकि सीएचसी ज़्यादातर ये क्राइटेरिया फुलफिल करता है जो है। उसके बाद वाइवा में ये बारह पॉइंट आपसे पूछे जाते हैं, तो ये बारह पॉइंट आपको पता होने चाहिए। इस पे भी फर्स्ट रेफरल यूनिट पे भी आपको थ्योरी में वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है, तो ये आपको बनना चाहिए। ठीक है, फिर आता है टर्शरी लेवल। तो टर्शरी लेवल में आपसे वाइवा में यही पूछा जाता है कि भाई मेडिकल कॉलेज जो है वो कौन से लेवल का है, क्योंकि वहीं आपका वाइवा होना है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सामुदायिक पे ले जाके थोड़ी वाइवा लेंगे, तो ये पता होना चाहिए टर्शरी लेवल। वाइवा के एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप एफआरयू या फर्स्ट रेफरल लेवल तो बता देते हो, आपसे वाइवा में पूछा जाता है भाई साहब बताओ सेकंड रेफरल लेवल कौन सा है, वहीं आप फंस जाते हो। काय को फंसोगे भाई साहब, मेडिकल कॉलेज में ही तो बैठे हो, बोल देना। एक ना वाइवा में पूछा जाता है कि मोबाइल मेडिकल केयर में आपसे ऐसा पूछा जाता है प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सब दी जाती है ना, तो आप बोलोगे नहीं सर टर्शरी नहीं दी जाती। ठीक, अब अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी एमसीक्यूज हैं अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे हुए। तो एक एमसीक्यू मुझे मिला था कि भाई सेकेंडरी लेवल पे कौन सा सेंटर होता है, तो ये मेरे को एक एमसीक्यू मिला था। उसके अलावा फर्स्ट रेफरल यूनिट पे भी एमसीक्यू मिल चुका है, कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए, तो एटलीस्ट ये पॉइंट पे तो सवाल आए हैं, एक लाख पॉपुलेशन, तीस बेडेड, सेकेंडरी केयर और इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर। उसके अलावा आप याद कर सकते हो। उसके अलावा एक क्वेश्चन मुझे या एक एमसीक्यू मुझे मिला था कि भाई मेडिकल केयर मोबाइल में जो देते हैं, यानी मोबाइल वैन में जो देते हैं, उनमें all the above I mean except कि इन सभी में से कौन सी नहीं देते हैं। होम बेस्ड देते हैं, प्राइमरी देते हैं, सेकेंडरी देते हैं, लेकिन ये न्यूरो फिजिशियन न्यूरो सर्जन नहीं बैठते हैं वैन में, इसलिए टर्शरी नहीं देते हैं। समझ गए? तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको healthcare के बारे में पता ही होनी चाहिए। Thank you.